हेलो माई यूट्यूब फैमिली आज मैं आप सब के सामनी एक बार फिर से प्रस्तूत हूँ एक बहुत ही प्यारे भजन के साथ अगर आपको मेरे द्वारा गाय हुए भजन पसंद आते हैं और आप ऐसे ही अच्छे अच्छे भजन सुनना चाहते हैं तो मेरे चैनल को लाइक करें शेयर करें और सब्सक्राइब करें चलिए फिर बिना किसी देर किये हम आज का अपना ये भजन शुरू करते हैं कभी प्यासे को पानी पिलाया नहीं बाद अमरित पिलाने से क्या फायदा कभी प्यासे को पानी पिलाया नहीं बाद अमरित पिलाने से क्या फायदा कभी गिरते हुए को उठाया नहीं बाद अमरित पिलाने से क्या फायदा कभी गिरते हुए को उठाया नहीं बाद अमरित पिलाने का क्या फायदा कभी प्यासे को पानी पिलाया नहीं बाद अमरित पिलाने का क्या फायदा मैं तो मंदिर गया पूजारती की पूजा करते हुए ये खया लागया मैं तो मंदिर गया पूजारती की पूजा करते हुए ये खया लागया कभी माँ बाप की सेवा की ही नहीं फूर फिर पूजा को करने से क्या फायदा कभी माँ बाप की सेवा की ही नहीं फिर पूजा को करने से क्या फायदा कभी प्यासे को पानी पिलाया नहीं बाद अमरित पिलाने से क्या फायदा कभी प्यासे को पानी पिलाया नहीं बाद अमरित पिलाने का क्या फाइदा मैं तो सत संग गया गुरुवाणी सुनी गुरुवाणी को सुन कर खयाला गया मैं तो सत संग गया गुरुवाणी सुनी गुरु वाणी को सुनकर खयाला गया जन्म मानों का लेकर दयाना करी फिर मानों कहलाने का क्या अफ्राइदा जन्म मानों का लेकर दयाना करी फिर मानों कहलाने का क्या अफ्राइदा कभी प्यासे को पानी पिलाया नहीं बाद अमरित पिलाने का क्या अफ्राइदा कभी प्यासे को पानी पिलाया नहीं बाद अमरित पिलाने का क्या अफ्राइदा मैंने दान किये मैंने जप तप किये दान करते हुए ये खयाल की आया मैंने दान उंकिये मैंने जप तप किये दान करते हुए ये खयाल आ गया कभी भूखे को भोजन कराया नहीं दान लाखो का करने से क्या फाइदा कभी भूखे को भोजन कराया नहीं दान लाखो का करने से क्या फाइदा कभी प्यासे को पानी पिलाया नहीं बाद अमरत पिलाने से क्या फाइदा कभी प्यासे को पानी पिलाया नहीं बाद अमरत पिलाने से क्या फाइदा गंगा नहाने हरी काशी गया गंगा नहाते ही मन में खयाला गया गंगा नहाने हरी काशी गया गंगा नहाते ही मन में खयाला गया तन को धोया मगर मन को धोया नहीं फिर गंगा नहाने से क्या फायदा तन को धोया मगर मन को धोया नहीं फिर गंगा नहाने से क्या फायदा कभी प्यासे को पानी पिलाया नहीं बाद अमरित पिलाने से क्या फायदा मैंने वेद पड़ी मैंने सास्त्र पड़ी सास्त्र पड़ते हुए ये खयाला गया मैंने वेद पड़ी मैंने सास्त्र पड़ी सास्त्र पड़ते हुए ये खयाला गया मैंने ग्यान किसी को बाटा नहीं फिर ग्यानी कहलाने से क्या फायदा कभी प्यासे को पानी पिलाया नहीं बाद अमरत पिलाने से क्या फायदा कभी प्यासे को पानी पिलाया नहीं बाद अमरत पिलाने से क्या फायदा मात पिता के चरणों में चारों है धा आजा आजा यही मुक्ती का है धा माता पीता की चर्णों में चारों है धा, आजा आजा यही मुक्ती का है धा माता पीता की सेवा की ही नहीं, फिर तीथों में जाने से क्या फाइदा माता पीता की सेवा की ही नहीं, फिर तीथों में जाने से क्या फाइदा कभी प्यासे कुपानी पिलाया नहीं, बाद अमरत पिलाने से क्या फाइदा कभी प्यासे कुपानी पिलाया नहीं, बाद अमरत पिलाने से क्या फाइदा कभी गिरते हुए को उठाया नहीं, बाद असु बाहाने से क्या फाइदा कभी प्यासे कुपानी पिलाया नहीं, बाद अमरत पिलाने से क्या फाइदा कभी प्यासे कुपानी पिलाया नहीं, बाद अमरत पिलाने से क्या फाइदा झालेदा